ओम शांति। आज आपका 112वें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के वरदान में परमात्मा हमें एक ऐसे रजिस्टर के बारे में बताते हैं, ऐसा खाता जो कि हमारे साथ कई जन्मों तक जाता है। और यही नहीं, हम जब मुक्ति में जाते हैं इस कलयुग के अंत में, तब भी हमारे साथ वो जाता है। मनुष्य आत्माएँ बिजनेसमैन हो चाहे कोई भी हो, वो एक रजिस्टर रखते हैं, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ। और आप आपका सैलरी अकाउंट में आपके आ जाता है, कितना आपके पास में है, कितना खर्चा हुआ। तो परमात्मा कहते हैं वो तो कुछ समय के लिए है, लेकिन एक ऐसा अकाउंट है जो कि गुप्त है। आत्मा रूपी चित्र में, मन के अंदर जो चित्र है उसके अंदर वो गुप्त रहता है। तो आत्मा ही चित्र गुप्त तरीके से अपने हर कर्म को याद रखती है, क्या क्या उसने अच्छा किया, क्या क्या उसने बुरा किया। अच्छे कर्म करें तो आत्मा में शक्ति बढ़ती है, बुरे कर्म करें तो आत्मा की शक्ति घटती जाती है। मतलब मनोबल, विल पावर कहें आप उसको, वो आपके अंदर घटता जाता है। जितना आप विकार करेंगे, जितना क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या करेंगे, उतना लीकेज होता जाता है और पवित्रता भी घटती जाती है। तो देखें आज परमात्मा कहते क्या है हमें। बाबा कहते हैं संकल्प मतलब थॉट्स आपके, वृत्ति मतलब आपका एटीट्यूड और स्मृति, याद रखना कि मैं कौन हूं, मैं एक आत्मा हूं, परमपिता परमात्मा निराकार बिंदु जैसे दिखने वाली मैं एक शक्ति हूं। मैं भी आत्मा, परमपिता परमात्मा भी आत्मा, लेकिन हाँ हम दोनों अलग हैं। मैं बच्चा हूं, वो मेरे पिता हैं। पिता बच्चा जैसे नहीं हो सकते और बच्चा पिता जैसे नहीं हो सकता। बस गुणों के हिसाब से हम अपने आप को परमात्मा जैसे बना सकते हैं, लेकिन मैं भगवान हूं, मैं परमात्मा हूं, ये कहना बहुत गलत हो जाता है। ये भी सबसे बड़ी अपवित्रता है कि स्वयं को ही भगवान मानना या स्वयं को ही भगवान का अणु या एक क्षण मानना। कहने का मतलब क्या है, हम परमात्मा के वंशावली हैं लेकिन उनके अंश नहीं हैं। वंश हैं लेकिन अंश, दोनों में अंतर है। दोनों में पवित्रता की एक में झलक आती है और एक में अपवित्रता की झलक आती है। अगर वंशज कहें कि परमात्मा के वंशज हैं, हम वंशावली हैं, तो हम पवित्र सोच रहे हैं। अगर हम कहें कि हम परमात्मा के अंश हैं, उनके टुकड़े हैं, तो वो अपवित्र हो गया, क्योंकि परमात्मा एक आत्मा है। आत्मा अमर अजर अविनाशी, आत्मा कभी बटती नहीं है भागों में, आत्मा के टुकड़े नहीं हो सकते, क्योंकि तभी तो उसको कहते हैं अमर अजर अविनाशी। अजर मतलब उसके अंदर वो जड़ जड़ी भूत खुल नहीं सकती, आत्मा टूट नहीं सकती आत्मा कई टुकड़ों में। तो हम उनके वंशज हैं, ना कि अंश। तो परमात्मा कहते हैं संकल्प, वृत्ति और स्मृति, ये याद रहे हमें, से व्यर्थ को समाप्त करने वाले। ये सारे व्यर्थ संकल्प हो गए। अगर हमने कहा कि हम उनके वंशज नहीं, हम उनके अंश हैं, तो ये व्यर्थ संकल्प हो गया, ये अपवित्र संकल्प हो गया। करने वाले सच्चे ब्राह्मण संपूर्ण पवित्र भवा। ब्राह्मण जैसे आपके साथ मैंने शेयर किया था, ब्राह्मण वो जो कि एडम के बच्चे हों, ब्रह्मा के बच्चे हों। देखा जाए तो सारा संसार ही ब्रह्मा की संतान है।
लेकिन अगर एक बच्चा अपने पिता को नहीं जानता हो तो वो भूल जाता है कि वो किसका बच्चा है। तो हम ब्रह्मा के बच्चे हैं, ब्रह्मा मतलब एडम, जगदम्बा मतलब ईव, या एडम एंड ईव कहें आप। तो परमात्मा की पहली दो रचनाएँ, ब्रह्मा और जगदम्बा, सबसे पहली रचनाएँ वो सबसे पवित्र रचनाएँ थीं। तो हम उनके बच्चे हैं। कौन से बच्चे? आध्यात्मिकता से आत्मिक रूप में बच्चे, शरीर के बच्चे नहीं। शरीर के तो माता पिता हर एक के अलग हैं, लेकिन हम आध्यात्मिक रूप से उनके बच्चे हैं। तो इसको विस्तार में लेके जाएँ। परमात्मा कहते हैं अपने संकल्प, वृत्ति और स्मृति को चेक करो। MEDITATION में हम यही तो करते हैं कि मेरे संकल्प कैसे चल रहे हैं, प्योर की इम्प्योर चल रहे हैं, ज्ञान वाले चल रहे हैं कि अज्ञानता के चल रहे हैं, वृत्ति कैसी है, मेरा एटीट्यूड कैसा है अभी, सबके अंदर अच्छाइयां देखना कि बुराइयां देखना, अपने अपने बारे में बुरा सोचना कि अच्छा सोचना, दुनिया के बारे में अच्छा सोचना कि बुरा सोचना, दुनिया को दुआएं देना कि बददुआएं देना, बहुत कुछ सोचते हैं हम, है ना। लेकिन सोचना भी एक ढंग का हो तो उसको MEDITATION कहते हैं। और स्मृति को चेक करो कि याद क्या है, मैं किसका बच्चा हूँ, मुझे क्या कहाँ जाना है, अभी कितना समय रह गया है इस कलयुग का अंत का, ये जब सारा ज्ञान दिया है और मैं क्या थी आत्मा पिछले जन्म में, तीनों कालों का ज्ञान दे दिया मेरे भविष्य काल का, वर्तमान और भूतकाल का सारा ज्ञान होने के बाद तो स्मृति रहे मेरे अंदर इस सारी चीजों की। ऐसे नहीं कि कुछ गलत हो गया, अब स्मृति नहीं रही कि मुझे करना क्या है, कर्म क्या करना है, गलत हो गया, है ना। परमात्मा ने जो डायरेक्शन दी है ब्रह्मा कुमारी इसमें हमें कि हमें क्या सोचना है, क्या बैठना है, क्या खाना है, सब कुछ के बारे में बताया हुआ है कि प्योर क्या है, इम्प्योर क्या है। तो परमात्मा हमें मुक्ति का ज्ञान दे रहे हैं। सारी आत्माएं, जगत की आत्माएं, खान पान से लेकर के सोना, उठना बैठना से लेकर के धन कमाने के तरीकों से लेकर सब में भ्रष्टाचारी बन चुकी हैं, जिस कारण से मुक्ति में कोई नहीं गया अभी तक। लोग कहते हैं स्वर्गवासी हो गया, किसी का देहांत होता कहते हैं स्वर्गवासी हो गया। परमात्मा कहते हैं स्वर्ग जब बने तब तो जाएं, जब तक मैं धरती पर ना हूं तब तक स्वर्ग ही ना बने, जब तक आत्मा पवित्र ना बने तब तक कोई जा ही नहीं सकता। अगर आप सोचें आपके घर में अगर किसी का अगर शरीर छूड़ा है या देहांत हुआ है, क्या वो आत्मा के अंदर क्रोध था, अहंकार था, ईर्ष्या थी, नफरत, घृणा थी, कुछ भी अगर था, अंश में भी था, तो उसने मुक्ति नहीं पाई है। उसने फिर से एक नया जन्म ही लिया इस धरती पर। कलयुग में शरीर छोड़ेंगे तो पैदा कहाँ होंगे? सतयुग में नहीं, कलयुग में ही जन्म लेना पड़ेगा, क्योंकि सतयुग अभी तक बना नहीं है। तो परमात्मा कहते हैं कुछ गलत हो गया, पश्चाताप कर लिया कि भैया मेरे से गलती हो गई, अब मैं नहीं करूंगा, या आज नहीं खाना नहीं खाऊंगा, मैंने ये गलत बोल दिया आज मैंने, है ना, माफी मांग ली परमात्मा पिता से MEDITATION करते हुए, छुट्टी हो गई। तो बाबा कहते हैं कितना भी कोई माफी ले, लेकिन जो पाप व व्यर्थ कर्म हुआ, है ना, कर्म भी हम आत्माएं किससे करती है, आंखों से, मुख से बोल करके, हाथ पैर से कर्म करती है ना, तो आत्मा ही तो पाप आत्मा या पुण्य आत्मा बनती है। शरीर पाप आत्मा पुण्य आत्मा थोड़ा ना बनता है। जो कि हम शरीर को जाके गंगा स्नान कर रहे हैं तो शरीर साफ हुआ तो मतलब हमारे पाप धुल गए, ऐसा होता नहीं है। परमात्मा कहते हैं कितना भी कोई माफी ले, लेकिन जो पाप व व्यर्थ कर्म हुआ उसका निशान नहीं मिटता।
रजिस्टर साफ स्वच्छ हो नहीं होता तो अगर आपका लॉस हुआ है तो आपका लॉस लिखना ही पड़ेगा उसमें, तो साफ थोड़ा हो सकता है कि आप उसको टर्न कर देंगे उसको प्रॉफिट में। सिर्फ इस रीति रस्म को नहीं अपनाओ कि ये गलती करो और माफी मांगो, गलती करो और माफी मांगो, ये रीति रस्म नहीं अपनाओ। लेकिन स्मृति रहे कि मैं संपूर्ण पवित्र ब्राह्मण हूं। अब ब्रह्म कुमारी इसमें पवित्रता की बात करते हैं। कई लोग कहते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है कि अगर परमात्मा ने अगर विकार नहीं बनाए होते तो बच्चे कैसे पैदा होते? परमात्मा कहते हैं ये पुरानी दुनिया, राम राज्य अलग है, रावण राज्य अलग है। अभी रावण राज्य चल रहा है, रावण राज्य में क्रोध भी ठीक हो रहा होता है मानते हैं लोग, काम विकार के बिना बच्चे कैसे पैदा होंगे? परमात्मा कहते हैं मैं जब आता हूं धरती पर तो मैं पॉपुलेशन घटाने के लिए आता हूं और तुम सबको मुक्ति में ले जाने के लिए आता हूं, ना कि मैं पॉपुलेशन बढ़ेगी कैसे। ये क्वेश्चन तुम्हारे अंदर आना ही नहीं चाहिए। परमात्मा कहते हैं कि पवित्रता में रहो, आपस में गृहस्थ आश्रम बना के रहो घर को, आश्रम जहां पे शर्म ना आए। तो जब नंगन होता है तो शर्म आती है, लेकिन जब हस्बैंड वाइफ साथ में आत्मिक प्रेम में रहते हैं, परमात्मा कहते हैं सबसे पहली बात तुम भगवान को मानते हो, लेकिन क्या अपने आप को आत्मा मान करके परमात्मा से प्यार करते हो कि अभी भी देह शरीर या पांच तत्वों के शरीर से मोहब्बत करते हो? तो जो आत्माएं शरीर से मोहब्बत करती हैं, पांच तत्वों के बने हुए पुतले से मोहब्बत करती हैं, ना उनको परमात्मा का ज्ञान है ना आत्मा का ज्ञान है, तो वो परमात्मा से कैसे प्यार करेंगी? तो परमात्मा कहते हैं स्वर्ग में आत्मिक प्रेम होता है लक्ष्मी और नारायण के बीच में, राजा रानी के बीच में, स्त्री पुरुष के बीच में। वो एक दूसरे को आत्मिक प्रेम से देखते हैं, ना कि जिस्मानी प्रेम से, जो कि रावण राज्य में है। तो आप देखें जिस्मानी प्रेम के कारण आज डिवोर्स केसेस कितने हैं, रिलेशनशिप्स कितने बनते टूटते रहते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कितने रिलेशनशिप होते हैं, सब जिस्मानी प्रेम के कारण। तो सब कुछ अपवित्रता है। लेकिन परमात्मा कहते हैं अगर तुम्हें सुख शांति चाहिए तो आत्मिक प्रेम करना सीखो, जिस्मानी प्रेम छोड़ो और सोच भी पवित्र रखो। सिर्फ ये ब्रह्मचर्य की बात नहीं है, सिर्फ शरीर की बात नहीं है, सोच भी प्योर हो सबके प्रति, किसी को किसी भेदभाव से ना देखना। तो अपवित्रता संकल्प में भी, वृत्ति मतलब एटीट्यूड व स्मृति को भी टच नहीं कर सकती ऐसी आत्माओं की। इसके लिए कदम कदम पर सावधान रहो, है ना। लक्ष्मण रेखा को क्रॉस नहीं करना है। अगर गलत सोचा तो बुद्धि में कभी शांति नहीं रहेगी, हम दुखों से मुक्त नहीं हो पाएंगे। तो आज का ये वरदान गहराई से सोचिएगा और मनन चिंतन करिएगा। कोई क्वेश्चन हो तो जरूर पूछिएगा। आप स्वस्थ रहें, घर में प्रोटेक्टेड रहें। ओम शांति। शुभ दोनों आपका।